नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल cryptoyug के अंदर। और इस वीडियो के अंदर मुझे आप केवल 5 मिनट दे दो, इसके अंदर मैं आपको ठीक से समझा दूंगा कि दिन के अंदर 1000 रुपए किस तरीके से बनाए जाते हैं, दिन के अंदर 2000 रुपए, 5000 रुपए किस तरीके से बनाए जाते हैं wazirx के ऊपर। मेरे पास ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा आ चुका है कि wazirx के ऊपर कोई ऐसी जेन्युइन ट्रिक लेके आओ जो कि हमेशा हमको 5000 रुपए, 2000 रुपए, 1000 रुपए दिन के बना के दे दे, और वो भी बिना कोई रिस्क के। ठीक है, तो उसका एक ही तरीका है। बाकी हर कोई वीडियोस के अंदर आपको कुछ भी बता रखा होगा, मैं वो चीजें नहीं मानता। जो रियल चीज है वो आपके सामने अभी रख दूंगा, और यदि ये चीज आपको समझ में आ गई तो मैं ये बेट लगा सकता हूं कि आप कभी भी धोखा नहीं खाने वाले और दिन के अंदर 1000 रुपए आपके पॉकेट के अंदर आना श्योर है। लेकिन ठीक से समझना जरूरी है, ठीक है, ये बहुत जरूरी है। अब इसके लिए आपका wazirx पे अकाउंट होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे करना क्या है, बहुत सिंपल है, कुछ नहीं करना है। यहाँ पे सबसे पहले wazirx अकाउंट खोल लो, ओपन कर लो। इसके बाद में एक ही चीज के ऊपर ध्यान देना है, बाकी कोई करेंसी के ऊपर ध्यान देना ही नहीं है। बिटकॉइन, इथीरियम, किसी के ऊपर ध्यान नहीं देना, केवल हमको ध्यान देना है USDT, जो कि हमारा स्टेबल कॉइन है। क्योंकि लोग इसको भूल जाते हैं, लोग सोचते हैं कि केवल इथीरियम हो गया, बिटकॉइन हो गया, रिपल हो गया, उन्हीं के अंदर प्रॉफिट होता है, उनके अंदर बाई करो, उनके अंदर सेल करो। भैया उसके अलावा भी तो कुछ चीजें हैं ना जिसके अंदर आप प्रॉफिट बना सकते हो और बिना कोई रिस्क के बना सकते हो, तो इसको आप लोग क्यों भूलते हो? तो यहाँ पे यही हमारे लिए जरूरी है। ये देखो, अब यहाँ पे जो मैंने चार्ट ओपन करके रखा है ये USDT INR का चार्ट है। अब हमेशा याद रखना, USDT के अंदर 2-3% का गैप हमेशा होता है। एक दिन के अंदर मैं बात कर रहा हूं, एक 24 घंटे की जो साइकिल होती है उसके अंदर 2 से लेकर 4% का गैपिंग हमेशा होता है USDT INR के अंदर। अब वो 2 से 4% का गैप ही हमारा प्रॉफिट होने वाला है। अब वो किस तरीके से होगा मैं आपको दिखा देता हूं। और ये हमेशा होता है और बिना कोई रिस्क के आपके 1000 रुपए यदि पॉकेट के अंदर आ भी रहे हैं तो क्या दिक्कत है। आपको 30 दिनों के अंदर, महीने के अंदर 30,000 रुपए आपके बनते हैं, और 30,000 रुपए यदि आपकी पैसिव इनकम बन रही है बिना कोई झंझट के तो क्या दिक्कत है। अब यहां पे देखो, USDT INR को मैंने चार्ट ओपन करके रखा है, उसके नीचे मैंने relative strength index जो एक इंडिकेटर होता है वो मैंने यहाँ पे लेके रखा है। यदि ये चीज आपको समझ नहीं आती तो टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाओ, नीचे आपको लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। इसके अंदर इसका नाम जो है इस इंडिकेटर का, वो नाम मैं सेंड कर दूंगा, ठीक है। और बाकी आपको दिखा देता हूँ कहाँ से इसको लेना है। तो ये FX लिखा हुआ है, इस FX को जैसे आप क्लिक करते हो तो यहाँ इंडिकेटर के ऑप्शन आते हैं। यहाँ पे RSI लिखोगे तो ये RSI आपके नीचे जो येलो कलर की लाइन है वो आपके आ जाएगी, ठीक है। और बाकी ये जो मोबाइल के अंदर हो सकता है ओपन नहीं होगा ऐप के अंदर, लेकिन इसको आप एक काम करना, डेस्कटॉप वर्जन के अंदर, जो मोबाइल का डेस्कटॉप वर्जन होता है गूगल क्रोम में जाके वहां ओपन कर लेना, वहां पे ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर हमको क्या समझना है, देखो सबसे पहले तो यार अभी तक वीडियो देख रहे हो तो प्लीज, बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक है, कम से कम वीडियो को सपोर्ट करिए, वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि उसी से मुझे एक मोटिवेशन मिलता है ताकि आपके लिए हमेशा जेन्युइन कंटेंट लेके आता रहूं। और उसके साथ वो घंटी वाला बटन है उसको जरूर दबा दीजिए। अब यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हमको समझना है RSI होता क्या है।
RSI हमको क्यों चाहिए? RSI हमेशा काम करता है, बहुत परफेक्टली ये काम करता है। जब भी आपको स्टेबल कॉइन के अंदर पैसे बनाने हैं तो RSI का ही यूज करना है। RSI का यूज इसलिए करना है क्योंकि बहुत ही परफेक्ट ये काम करता है। अब ये जो आपको दो चीजें नजर आ रही है, 70 के ऊपर और 30 के ऊपर, यानी कि 70 पे जब जाता है तो ओवरबॉट कंडीशन होती है, 30 पे जब आता है यानी कि ओवरसोल्ड कंडीशन होती है। दोनों कंडीशन को अच्छे से समझ लो, बहुत ही जरूरी है। अब यही दोनों कंडीशन हमारे काम आने वाली है। जब भी मार्केट के अंदर ऐसा होता है कि ये जो RSI है, ये जो येलो लाइन है, ये बिल्कुल नीचे आ जाती है। सपोज करिए यहाँ पे देखिए, मेरा ये जो कर्सर आपको मूव हो रहा है वहां पे देखिए बिल्कुल येलो लाइन जो है वो RSI जहां पे 30 नंबर के ऊपर है वहां पे आ चुका है। वहां पे परफेक्ट एंट्री होती है जो हमारी होनी चाहिए USDT को बाई करने की। हमको स्टेबल कॉइन को बाई करना है। INR का फंड आपके पास wazirx account पे रखिए, ठीक है। उसके बाद USDT को जब भी ये RSI एकदम 30 के ऊपर आ जाए उस वक्त बाई कर लो, और जब भी ये RSI लगभग 70 के आसपास पहुंच जाए उस वक्त सेल कर दो। ये जो ट्रिक है ये आपके 30 दिन, यदि आपका महीने का 30 दिन है तो उसमें से मैं कहता हूं कि लगभग 25 से 26 दिन तो 100% आपके पास इसके अंदर 2 से 3% का फ्लक्चुएशन आपको हमेशा दिखाई देगा, और प्रॉफिट बनने के जो चांस है वो हमेशा होते हैं, और लॉस इसके अंदर हो ही नहीं सकता, मैं तो ये कहूंगा, क्योंकि लॉस इसके अंदर कोई चांस ही नहीं है। USDT एक स्टेबल कॉइन है, इसके अंदर जो प्राइस है वो आपको फिर से ऊपर जाता हुआ ही नजर आएगा, कभी इसके अंदर लॉस आपको हो नहीं सकता। तो एकदम ही सिक्योर, मतलब कोई झंझट का नहीं, कोई डर नहीं, ठीक है। तो अब यहां पे देखो जो आपकी RSI है, इसको मैं थोड़ा सा ना ओपन कर देता हूं ठीक से एक बार। ये देखो RSI यहां पे है 30। अब यहां पे ये देखो येलो लाइन बिल्कुल नीचे आ चुकी है, यहां पे आपकी एंट्री होनी चाहिए। अब यहां पे चार्ट में भी देख लो, यहां पे एंट्री हुई आपकी, और यहां से देखो यहां पर चला गया, यानी कि प्रॉफिट बहुत शानदार हुआ। लगभग हमारी एंट्री हुई थी 79.44 रुपीस के ऊपर, ठीक है। और ये जो हमारा प्रॉफिट है वो हमने जनरेट किया लगभग 83 रुपीस तक हमने अपना प्रॉफिट जनरेट किया, यानी कि 3-4% का प्रॉफिट, इतना फटाफट प्रॉफिट। और इसी के अंदर ये चीज हो सकती है और बाकी किसी के अंदर भी ये चीज नहीं हो सकती गारंटी के साथ। बाकी वैसे तो आप प्रॉफिट और भी चीजें हैं जिनके अंदर कमा सकते हो, लेकिन उनके अंदर क्या गारंटी है कि आपको प्रॉफिट ही होगा? इसके अंदर गारंटी है कि आपको प्रॉफिट होगा। अब यहां पे देखो जब RSI ने 70 को भी ऊपर पार करके ऊपर चला गया तो ये एक पता चल जाता है कि भाई यहां से तो नीचे RSI गिरने वाला है, तो हमको वहां पे सेल करना है और निकलना है, वापिस से अपना जो फंड है उसको INR के अंदर कन्वर्ट करना है, ठीक है। अब फिर से यही चीज होगी और एकदम से मार्केट नीचे जाएगा। जब RSI 30 के ऊपर फिर से आएगा तो आपको फिर से बाई करना है USDT को, और USDT को तब तक रखना है जब आपका RSI जो है वो आपको इंडिकेट ना कर दे कि मैं 70 के आसपास पहुंच चुका हूं, यहां पे मुझे सेल कर दो।
अब जैसे ही RSI यहाँ पे देखो फिर से 70 के आसपास आया, आपको सेल करना है और अपना फंड जो है वो INR के अंदर फिर से कन्वर्ट करना है। और इसी बीच में आपका जो प्रॉफिट है वो जनरेट होता रहेगा, हर ट्रेड के ऊपर आपका प्रॉफिट जनरेट होगा और अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट होगा, ये मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं। और इस ट्रिक को यदि आपने अगले 50 दिन के अंदर अप्लाई करके आप हर दिन ट्राई करके देख लो, प्रॉफिट नहीं होता है तो आप नीचे कमेंट में लिख देना, क्योंकि प्रॉफिट इसके अंदर 100% होना ही होना है। ये मैंने आपको छोटा सा ट्रिक था जो कि जेन्युइन ट्रिक है, जो कि आप अप्लाई करके चेकआउट कर सकते हो। आप स्टेबल कॉइन को भी यूज करके एक अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो बिना कोई रिस्क के। तो चलिए फिर इसी बात के साथ अब मिलेंगे अपने अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद।